हेलो दोस्तों, मैं हूं वैभव और आप देख रहे हैं Beats For Biology. तो इस इंडिया के बेस्ट बायोलॉजी के क्रैश कोर्स में आज बात करेंगे क्लास 11th की दूसरी चैप्टर बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन का लेक्चर नंबर टू। पिछले लेक्चर में हमने देखा क्लासिफिकेशन सिस्टम और किंगडम मोनेरा। आज का ये जो लेक्चर है पूरी तरह से डेडिकेटेड है किंगडम प्रोटिस्टा के लिए। ये एक थियरी सेशन है और इसका प्रैक्टिस सेशन का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां इनरोल करो और सारे sessions मेरे वहां पे खुल जाएंगे KUMARLIVE कोड को यूज करने के बाद। सारे sessions फ्री हैं। तुमसे बस रोज मैं चाहता हूं तुम चार घंटे अगर देना चाहते हो तो 360 बाय 360 तुम ऑब्टेन कर सकते हो, क्योंकि हम लोग 20,000 से ज्यादा क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने वाले हैं स्पेशल क्लासेस में। ये Telegram Channel का लिंक है Beats For Biology, इसे ज्वाइन करोगे तो लेटेस्ट अपडेट्स यहां पे मिलने लगेंगे, एग्जाम से रिलेटेड, क्लासेस से रिलेटेड। ये हंड्रेड डेज का क्रैश कोर्स शेड्यूल है। रोज शाम चार बजे, रोज रात नौ बजे Unacademy के स्पेशल क्लासेस में हम डेली डेढ़ सौ क्वेश्चंस का प्रैक्टिस करते हैं। ऐसे ही करते चले तो नीट तक बीस हजार से ज्यादा क्वेश्चंस का प्रैक्टिस कर चुकेंगे हम। ये इनवाइट कोड है मेरे सारे sessions को अनलॉक करने के लिए, सारे sessions को फ्री में देखने के लिए। ये KUMARLIVE, ये कोड जैसे ही यूज करोगे तुम्हारे लिए सारे sessions फ्री हो जाएंगे मेरे। ये Unacademy का पेड प्लेटफॉर्म है जो कि प्लस प्लेटफॉर्म है। यहां पे अगर तुम KUMARLIVE कोड यूज करते हो तो मैक्सिमम पॉसिबल डिस्काउंट मिलेगा। ये Unacademy का आइकनिक प्लेटफॉर्म है। और आज हम लोग स्टार्ट करेंगे किंगडम प्रोटिस्टा के बारे में। किंगडम प्रोटिस्टा, अगर विटैकर्स की 1969 की वो चीज याद है, Monera Protista Fungi Plantae Animalia, तो उसका ही एक किंगडम है किंगडम प्रोटिस्टा। किंगडम प्रोटिस्टा में जितने भी सारे ऑर्गेनिजम्स आते हैं वो सारे के सारे सिंगल सेल्ड होते हैं। बात आती है कि फिर ये मोनेरा से अलग कैसे, उसमें भी तो सिंगल सेल्ड आता था। बात बस हल्की सी डिफरेंस की है, उसमें सिंगल सेल्ड प्रोकैरियोट्स आते थे, इसमें सिंगल सेल्ड यूकैरियोट्स आते हैं। कहते हैं इस किंगडम की बाउंड्री वेल डिफाइंड नहीं है। किसी साइंटिस्ट को, किसी बायोलॉजिस्ट को अगर कोई चीज प्रोटिस्टा लग जाए तो किसी को वो प्लांट लग सकती है। एग्जाम्पल के तौर पे मैं यूग्लीना का दूंगा। अगर यूग्लीना से तुम दिन में मिलो तो तुम्हें लगेगा कि वो प्लांट है, वो फोटोसिंथेटिक प्लांट है। अगर रात में मिलो तो तुम्हें वो एनिमल जैसा बिहेव करता हुआ दिखाई देगा। इतना फर्क देखने को मिलता है। कहते हैं इसलिए इस किंगडम की बाउंड्री वेल डिफाइंड नहीं है। इस किंगडम के रिश्ते प्लांट के साथ भी, एनिमल के साथ भी, फंजाई के साथ भी इसके रिश्ते हैं। तो इसमें हम क्या पढ़ने वाले हैं? क्राइसोफाइट्स के बारे में, डायनोफ्लैजिलेट्स के बारे में, यूग्लिनॉइड्स के बारे में, स्लाइम मोल्ड्स के बारे में और प्रोटोजोन्स के बारे में। ये क्वेश्चन आया हुआ है कि प्रोटिस्टा में क्या-क्या चीजें इंक्लूड होती हैं, तो टोटल पांच चीजें इंक्लूड होती हैं इसमें।
Chrysophytes, dinoflagellates, euglenoids, slime moulds और प्रोटी, प्रोटी, प्रोटोजोन्स, ठीक है ना। जितने भी मिलेंगे वो सारे के सारे एक्वेटिक ही मिलेंगे। प्राइमरली का मतलब होता है मेनली, मेनली एक्वेटिक ही मिलते हैं यहां पे। आगे, this kingdom forms a link, रिश्ते किसके किसके साथ हैं? प्लांट, एनिमल और फंजाई के साथ रिश्ते हैं। कभी कुछ और तो कभी कुछ और तो कभी कुछ और। कंट्रोवर्शियल है पूरी तरह से, और उसमें भी ग्लिनोइड्स तो सबसे ज्यादा। अगर प्रोटिस्टा यूकैरियोट्स है तो क्या कह दूं मैं, वेल डिफाइंड न्यूक्लियस यहां पे मौजूद होगा, वेल डिफाइंड न्यूक्लियस यहां पे मौजूद होगा, मेम्ब्रेन बाउंड सेल ऑर्गेनल्स मौजूद होंगे, किसी के पास फ्लैजला हो सकता है, किसी के पास सीलिया हो सकता है। एग्जाम्पल के तौर पे ट्रिपैनोसोमा के पास फ्लैजला हो सकता है, पैरामीशियम के पास सीलिया हो सकता है। प्रोटिस्ट रिप्रोड्यूस एसेक्सुअली कोई नई बात नहीं है, पहले भी ये काम चलता था एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन लेकिन पहली पहली बार आया। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन हमें किंगडम मोनरा में नहीं मिलता, पहली बार ये चीज यहीं मिलती है। Cell fusion means gametic fusion अब स्टार्ट हो जाएगा। ये सेल फ्यूजन का दौर किंगडम मोनरा में नहीं चला था, ना वहां गैमेट्स बनते हैं, ना वहां गैमेट्स का फ्यूजन होता है, ना कोई सिंगैमी की बात चलती है वहां, ना कोई ऑल्टरनेशन ऑफ जनरेशन की कहानी है वहां। और जाइगोट फॉर्मेशन सिंपल सी बात है, सेल फॉर्मेशन हुआ तो जाइगोट फॉर्मेशन तो होगा ही। पांच चीजें देखी हमने, chrysophytes, dinoflagellates, euglenoids, slime moulds और प्रोटोजोन्स। ये पांच चीजों में से एक एक कर कर सबकी बात करते हैं। बहुत ही छोटा सा ये किंगडम प्रोटिस्टा है और इसी से रिलेटेड 75 क्वेश्चंस आज देखने वाले हैं हम लोग 4 PM पे। क्राइसोफाइट्स, क्राइसोफाइट्स में आते कौन है? तो इसमें डायटम्स आते हैं और गोल्डन एल्गी आते हैं। हमारी एनसीईआरटी जिक्र की है बस डायटम्स के बारे में। गोल्डन एल्गी को प्यार से हम डेस्मिड्स बुलाते हैं, इसके बारे में एनसीईआरटी ने कोई जिक्र नहीं किया, लेकिन इतना तो जानना ही है हमें कि क्राइसोफाइट्स में दो चीजें आती हैं, एक डायटम्स आता है और एक डेस्मिड्स आता है। इसके बाद कहां मिलते हैं ये? फ्रेश वाटर में मिलते हैं और मैरीन इन्वायरमेंट में भी मिलते हैं। मीन्स नदियों में भी मिल सकते हैं तुम्हें, समंदर में भी मिल सकते हैं तुम्हें। कैसे होते हैं ये? माइक्रोस्कोपिक, तुम नेकेड आई से नहीं देख सकते। फ्लोट, पैसिवली फ्लोट करते हैं। जब वाटर करंट चलती है उसमें ही ये फ्लोट करते हैं। बताओ क्या इन्हें प्लैंकटन कहोगे या नेक्टॉन कहोगे? इन्हें प्लैंकटन कहते हैं। वैसे ऑर्गेनिज्म जो अपनी एनर्जी अप्लाई नहीं करते, उन्हें हवाएं बहा कर ले जाएं या उन्हें पानी बहा कर ले जाए, उसको प्लैंकटन्स कहते हैं, जैसे फाइटोप्लैंक्टन्स, जू प्लैंकटन्स। लेकिन अगर जिक्र नेक्टॉन्स का हुआ, N E K T O N S, अगर जिक्र नेक्टॉन का हुआ, वो एक्टिवली फ्लोट करते हैं, क्या उन्हें प्लैंकटन्स कहना चाहिए? नहीं, वो नेक्टॉन्स हैं क्योंकि वो एक्टिवली स्विमर हैं। ज्यादातर फोटोसिंथेटिक होते हैं। बात चली फोटोसिंथेटिक की, तो फोटोसिंथेटिक पिगमेंट तो रहे ही होंगे इसमें। क्लोरोफिल ए एक ऐसा पिगमेंट जो यूनिवर्सल पिगमेंट कहा जाता है, दुनिया में लगभग सब में मौजूद है अगर कोई फोटोसिंथेसिस करता है तो।
डायटम्स की सेल वॉल देखोगे तो कुछ ऐसा दिखाई देगा जो साबुन का डब्बा होता है, लगेगा एक ऊपर से डब्बा है और एक नीचे से डब्बा है, तो ऐसा लगेगा दोनों एक दूसरे को ओवरलैप कर रहा है। डब्बे पतले हैं, ध्यान रखना। Two thin overlapping cells fit together, जैसे साबुन के डब्बे फिक्स हो जाते हैं आपस में। जो दीवारें होती हैं, दीवारों में सिलिका भरा होता है, सिलिका के चलते इन दीवारों में बहुत ही मजबूती आती है, इन दीवारों को कोई तोड़ नहीं सकता, इनडिस्ट्रक्टिबल होती हैं। ऐसे ही जब डायटम्स की दीवारें इतनी हार्ड हैं तो जब ये अर्थ बॉटम पे डिपॉजिट होती चली जाती होंगी, समंदर के अंदर, नदियों के अंदर, एक बहुत बड़ा डायटमीशियस अर्थ को क्रिएट करती हैं। ये किस चीज को क्रिएट करती हैं भाई? डायटमीशियस अर्थ को। ये एक साल में होगा या दो साल में या दस साल में, इसमें लगभग लाखों साल लग जाते हैं, millions of billions of years लग जाते हैं इसमें। अब ये जो डायटमीशियस अर्थ की बात चल रही है, इसका हम इस्तेमाल कर सकते हैं। ये दानेदार नेचर का होता है। एनसीईआरटी लिखती है बीइंग ग्रिटी, मीन्स ये दानेदार नेचर का है, इसके चलते ये पॉलिशिंग में इस्तेमाल किया जाता है। जूते पॉलिश की बात नहीं चल रही है यहाँ पे, यहाँ पे पॉलिशिंग की बात चल रही है, है ना। सिंपल सा पॉलिश हम कर सकते हैं यहाँ से। इसके बाद फिल्ट्रेशन, ऑयल्स और सिरप्स का, ये चीज ध्यान रखना। यहाँ पर जो फिल्ट्रेशन होता है ये एक प्राइमरी फिल्ट्रेशन है, ये एक प्राइमरी फिल्ट्रेशन की बात यहाँ पे की गई है। पहले लेवल पे जो फिल्ट्रेशन होती है वो हम यहाँ से कर सकते हैं। और यहाँ पे बात गजब की लिखी है एनसीईआरटी ने कि diatoms are the chief producers. पहले ही एनसीईआरटी ने कहा था ये फोटोसिंथेटिक है, तो क्यों ना कहें कि ये चीफ प्रोड्यूसर है। चीफ प्रोड्यूसर कहने का मतलब ओशियंस का चीफ प्रोड्यूसर। ओशियंस में जितने भी टोटल ऑर्गेनिक फूड बनते हैं उसका मैक्सिमम कंट्रीब्यूशन डायटम्स ही करता है, इसलिए diatoms are known as the chief producers of the oceans. अगली कहानी डायनोफ्लैजिलेट्स के बारे में, नाम से ही पता चल गया होगा डायनोफ्लैजिलेट्स कितने फ्लैजला, टोटल दो फ्लैजला होते हैं यहाँ पे। जितने भी ऑर्गेनिज्म हैं मोस्टली मैरीन होते हैं, फोटोसिंथेटिक ये भी कह दो क्लोरोफिल ए है। कोई तुमसे पूछे कलर कैसा, येलो कलर भी हो सकता है, ग्रीन भी, ब्राउन भी, ब्लू भी, रेड भी, डिपेंड करेगा उसके बॉडी में ज्यादातर पिगमेंट्स कौन है। एनसीईआरटी की जो डायग्राम है उसमें ब्राउन कलर का दे रखा है। Depending on the main pigments present in their cells में कौन पिगमेंट है उसके बेसिस पे डिपेंड करेगा ये। सेल वॉल देखोगे बड़ा ही कड़ा होता है, सेलुलोज का बना हुआ होता है। अब तुम्हें नजर आ गया होगा कि पहले की चीजें नॉन सेलुलोजिक हुआ करती थी मोनरा में, लेकिन यहाँ पे हम लोग सेलुलोज की तरफ बढ़ते जा रहे हैं क्योंकि फोटोसिंथेसिस करने लगे, और फोटोसिंथेसिस करने लगे तो प्लांट जैसा बिहेव करने लगे, कहीं ना कहीं प्लांट की तरफ इवोल्यूशन की तरफ बढ़ते चले जा रहे हैं। सेलुलोज की बनी हुई वॉल प्लेट्स होती हैं आउटर सरफेस पे, ज्यादातर के पास दो फ्लैजला होते हैं।
एक तो लॉन्गिट्यूडनल होता है और दूसरा ट्रांसवर्स होता है। अगर मैं थोड़ा सा बॉडी दिखाना चाहूं एक रफ डायग्राम के थ्रू, तो एक जो होता है फ्लैजला ऐसे निकलेगा और एक फ्लैजला ऐसे निकलेगा। तो क्या मैं कह सकता हूं एक लॉन्गिट्यूडनल है और एक ट्रांसवर्स फ्लैजला है? ऐसे ही होता है इनमें। In furrow between the wall plates, इस तरह से वॉल प्लेट्स होती हैं, इस तरह से वॉल प्लेट्स होती हैं, इसके बीच में ही फ्लैजला निकलते हैं। यहाँ पे ज्यादातर जो रेड डायनोफ्लैजलेट्स होते हैं, एग्जाम्पल के तौर पे गोनियोलक्स, ये इतना रैपिड मल्टीप्लिकेशन करते हैं कि इनके रैपिड मल्टीप्लिकेशन से पूरी तरह से जो समंदर है वो रेड दिखाई देने लगती है। लगता ऐसा है कि मानो रेड टाइड आ चुका है पूरी समंदर। ऐसा नहीं है पूरा का पूरा समंदर लाल हो जाएगा, कुछ किलोमीटर के रेडियस में ही ये चीजें लाल हो जाती हैं। इनसे जो टॉक्सिन निकलती है, नाम सेक्सीटॉक्सिन होता है, जो कि काफी सारे जो एक्वेटिक एनिमल्स हैं, मैरीन एनिमल्स हैं जैसे मछलियां, वो मर जाती हैं इनके टॉक्सिन्स के चलते। काफी यहां पे हार्म पहुंचाने का काम करते हैं ये। अगली चीज है यूग्लिनोइड्स। नाम से ही पता लग रहा है यूग्लिनोइड्स में यूग्लिना आता होगा। मेजॉरिटी जो हैं वो फ्रेश वाटर में होते हैं। मैं एक बार फिर से क्लियर कर दूं, क्राइसोफाइट्स मैरीन और फ्रेश दोनों में, डायनोफ्लैजिलेट्स मेनली मैरीन, इसकी बात करें mainly fresh. Found in stagnant water. Stagnant water का मतलब होता है स्थिर पानी, मीन्स स्टैंडिंग वाटर भी इसको बोल सकते हो, जैसे तालाबों का पानी, नदियां इसमें इंक्लूड नहीं होंगे क्योंकि नदियों का बहता पानी होता है। सेल वॉल इसमें नहीं होती, सेल वॉल की जगह पे यहाँ पे एक पेलिकल होता है जो कि एक प्रोटीन की बनी हुई एक लेयर होती है जो कि फ्लेक्सिबल इनके बॉडी को बनाने का काम करती है। इनके पास भी दो फ्लैजला, लेकिन ये लॉन्गिट्यूडनल और ट्रांसवर्स जैसी कुछ चीज नहीं होती। इनमें एक छोटा सा फ्लैजला होगा और एक लंबा सा फ्लैजला होगा। फोटोसिंथेटिक कब होंगे? सनलाइट के प्रेजेंस में। मैंने तुम्हें कहा था यूग्लीना को दिन में मिलोगे तो वो प्लांट लगेगी, लेकिन रात में अगर उससे मिलोगे तो वो एनिमल लगेगी। इतनी कंट्रोवर्सी, समझ गए? मोस्ट कंट्रोवर्शियल ग्रुप कहा जाता है इसे। सनलाइट नहीं है तो वो एज ए हेटेरोट्रॉफ्स के जैसा बिहेव करेगा, स्मॉलर ऑर्गेनिज्म को अपना शिकार बनाने का काम करेगा। यूग्लिनोइड्स फोटोसिंथेसिस कर रहा है तो ये तो बात पक्की है कि इसमें फोटोसिंथेटिक पिगमेंट्स तो होंगे ही होंगे। फोटोसिंथेटिक पिगमेंट्स हैं और बड़े-बड़े प्लांट में जो पिगमेंट्स मिलते हैं जैसे क्लोरोफिल ए, क्लोरोफिल बी, ये सब चीजें यहां पे मौजूद हैं। एग्जाम्पल यूग्लीना, सिंपल सी बात है, दो फ्लैजला होंगे, ध्यान रखना, एक छोटा एक बड़ा। अगली कहानी है स्लाइम मोल्ड्स के बारे में। इसे फॉल्स फंजाई का नाम देते हैं, इसे फॉल्स फंजाई का नाम देते हैं। एक एग्जाम्पल याद रखोगे मेरे लिए स्लाइम मोल्ड्स का, फाइसेरम। फाइसेरम फाइसेरम एग्जाम्पल हम लोग सबका लगभग एक एक एग्जाम्पल देख चुके हैं। इस तरह स्लाइम मोल्ड्स का फाइसेरम, डायटम्स के एग्जाम्पल हमें नहीं याद रखने हैं, है ना, इसके एग्जाम्पल याद रखेंगे हम लोग। सैप्रोफाइटिक है, सड़े गले चीजों पे डिपेंड रहेगा। तो फॉल्स फंजाई हमने शुरू में ही बात की थी, इस किंगडम के रिश्ते प्लांट, एनिमल और फंजाई के साथ भी बिलोंग करते हैं। द बॉडी मूव्स अलोंग, जैसे सड़े गले चीजों पे डिपेंड रहेगा। ट्विग्स वो पार्ट होता है जब पेड़ से टूटी हुई टहनी होती है, उसको हम ट्विग्स कह सकते हैं, और बाकी लिव्स पे डिपेंडेंट रहेगा। ऑर्गेनिक मटेरियल को मतलब खाने का काम करेगा। सैप्रोफाइट्स होते भी तो वही है ना, डिकम्पोजिशन तो उनका ही होता है। दो तरह के माहौल हैं इनके पास, एक तो सुटेबल माहौल है मीन्स फेवरेबल माहौल है, और एक तरफ अनफेवरेबल माहौल है। ये दोनों चीजें याद रखनी है कि सुटेबल कंडीशन में क्या होता है और अनसुटेबल कंडीशन में क्या होता है। सुटेबल कंडीशन की बात करें तो ये प्लाज्मोडियम का फॉर्मेशन करते हैं। प्लाज्मोडियम ग्रो करता है, सेवरल फीट तक ग्रो करता है। अनफेवरेबल कंडीशन में यही जो प्लाज्मोडियम बनी है ये मैच्योर करते हैं, डिफरेंशिएट करते हैं, ये मैच्योर करते हैं और बनाते हैं फ्लोटिंग बॉडी बनाते हैं, जिसमें स्पोर होता है टिप पे और स्पोर्स के पास ट्रू वॉल्स होती हैं। अब जब भी हवाएं चलेंगी, जब भी हवाएं चलेंगी तो हवाएं इनको बहा कर लेकर चलती चली जाएंगी। याद रखना स्पोर के पास ट्रू वॉल होता है, लगभग बहुत सालों तक ये सर्वाइव कर सकते हैं, ये बहुत ही रेसिस्टेंट होते हैं। जैसे हमने स्पोरोपोलेनिन की बात की थी, उतना तो नहीं लेकिन वैसे ही ये रेसिस्टेंट होते हैं एडवर्स कंडीशन में भी। सबसे आखिरी कहानी है प्रोटोजोन्स की। प्रोटोजोन्स के बारे में कहते हैं ये प्रिमिटिव रिलेटिव हैं एनिमल्स के। Third largest phylum, first largest Arthropoda, second largest Mollusca, third largest protozoans. जितने भी हैं हेटेरोट्रॉप्स हैं, प्रेडेटर के तौर पे बिहेव करते हैं, पैरासाइट के तौर पे भी बिहेव करते हैं। ये प्रेडेटर्स वो जो किसी को शिकार बनाए, पैरासाइट्स वो जो लिविंग पे डिपेंडेंट रहे, दोनों नुकसान ही पहुंचाने का काम करते हैं। बहुत पुराने रिलेटिव हैं एनिमल्स के, इनको चार ग्रुप में डिवाइड किया गया है। सबसे पहले अमीबॉइड, सिलिएटेड, फ्लैजिलेटेड और स्पोरोजोन्स। सबसे पहले पढ़ेंगे अमीबॉइड प्रोटोजोन्स के बारे में। हर जगह होते हैं मौजूद, पानी में भी, जमीन पे भी, हर जगह मौजूद होते हैं। इनके पास स्यूडोपोडिया होता है, जो सबसे खास चीज है इनके पास। ये स्यूडोपोडिया ये बहुत ही खास चीज है जिसे हम फॉल्स फिट कहते हैं। इसके थ्रू ये खाने का काम करते हैं। बचपन से पढ़ते आ रहे हैं हम स्यूडोपोडिया के बारे में। मैरीन फॉर्म्स के पास सिलिका के शेल भी मिल सकते हैं जो कि इनके सरफेस को हार्ड बनाने का काम करती है। एग्जाम्पल के तौर पे एक तो अमीबा आ गया और एक इंटा अमीबा आ गया। पैरासाइट्स होते हैं इंटा अमीबा। अगली कहानी फ्लैजिलेटेड प्रोटोजोन्स के बारे में। फ्लैजिलेटेड की बात की जा रही है तो क्या इसमें फ्लैजिला होगा? हाँ भाई फ्लैजिला होगा, फ्लैजिला के थ्रू मूवमेंट देखने को मिलेगा।
फ्री लिविंग भी हो सकता है। देखो बार बार जो एनसीईआरटी फ्री लिविंग कहती है मतलब किसी पे डिपेंडेंट नहीं है ये। फ्री लिविंग का मतलब वो हुआ, और चाहे तो पैरासिटिक भी हो सकती है, फ्लैजला तो होगा ही। वैसे ही सिलेटेड की बात करें, इसमें सीलिया होगा ही, हजारों सीलिया मौजूद होंगे। तो फ्लैजलेटेड प्रोटोजोन का एग्जाम्पल कौन है? ट्रीपैनोसोमा। बीमारी क्या कॉज करेगा? Sleeping sickness. अगली कहानी सिलिएटेड प्रोटोजोन्स के बारे में। सिलिएटेड प्रोटोजोन्स की बात करूं तो एग्जाम्पल कौन है? पैरामीशियम। तुमने ओनम फेस्टिवल की देखी होगी, उसमें नौका की रेस होती है, बोट का रेस होता है, उसमें जिस तरह से कोऑर्डिनेटेड वे में सारे के सारे जो चप्पू चलते हैं ना, जो नाव को आगे बहाने का काम करते हैं, वैसी सीलिया का भी मूवमेंट होता है और उस चप्पू में ही खाना फंस जाता है और उसको अपने गलेट में लेने का काम करती हैं। यही इन तीन लाइनों में लिखी है एनसीईआरटी ने। हजारों सीलिया लगभग इसमें मौजूद होते हैं। सबसे काम की बात, पैरामीशियम में न्यूक्लियर डायमॉर्फिज्म मिलता है। न्यूक्लियर डायमॉर्फिज्म इनमें देखने को मिलता है, न्यूक्लियर डायमॉर्फिज्म देखने को मिलता है। न्यूक्लियर डायमॉर्फिज्म से पहले हम समझते हैं सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म। सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म का मतलब मेल और फीमेल का अलग अलग होना, हम इसे ही सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म कहते हैं। न्यूक्लियर डायमॉर्फिज्म का मतलब दो न्यूक्लियस इसमें होंगे, एक होंगे बड़े वाले और एक होते हैं छोटे वाले। जो बड़े वाले हैं इनका काम होता है रिप्रोडक्शन में। क्या सही हूं मैं? क्या सही हूं मैं? गलत बात, यही तुम कंफ्यूज करते हो। जो बड़ा वाला है इसका काम होता है न्यूट्रिशन में, क्योंकि न्यूट्रिशन जीवन का आधार है, और छोटा वाला जो होता है ये होता है रिप्रोडक्शन में। ये चीज ध्यान रखना, इसमें दो तरह के न्यूक्लियस देखने को मिलते हैं। अगली कहानी स्पोरोजोन्स के बारे में। स्पोरोजोन्स में इन्फेक्शियस स्पोर लाइक स्टेज मिलते हैं जिनसे मलेरिया होता है, और मलेरिया जो कि एक स्टैगरिंग इफेक्ट है ह्यूमन पॉपुलेशन में, एक बहुत ही बड़ा घातक इफेक्ट है ये। प्लाज्मोडियम से होता है मलेरिया, मलेरियल पैरासाइट है। आओ कुछ डायग्राम्स देखें हम। ये डायग्राम किसका है? डायनोफ्लैजिलेट्स का है। दो फ्लैजला तुम्हें दिख रहे होंगे इस डायग्राम में, एक तो इस तरह से निकलेगा, एक तो इस तरह से निकल रहा है मानो, तो एक ऐसे निकलेगा एक ऐसे निकलेगा। ये डायग्राम किसका है? ये डायग्राम इग्लिना का है। अगली चीज, ये डायग्राम किसका है? स्लाइम मॉल्ड्स का है। एग्जाम्पल मैंने फाइसेरम बता ही दिया, फाइसेरम। इसमें बहुत सारे न्यूक्लियस हैं भाई, ये सब जो लेबलिंग है ना, ये न्यूक्लियस है सब, और ये सब स्लाइम लेयर है। ये जो है तुम्हारा पैरामीशियम है, स्लीपर एनिमल क्यूल कहते हैं क्योंकि स्लीपर के जैसा दिखाई देता है, और ये सब कई सारे सीलिया यहाँ पे देखने को मिलते हैं। इसमें दो न्यूक्लियस हैं, इन छोटे न्यूक्लियस को बोलते हैं माइक्रो न्यूक्लियस जिनका काम होता है रिप्रोडक्शन में, और जो बड़ा वाला है इसको बोलते हैं मैक्रोन्यूक्लियस, जिसका काम होता है ट्रॉफिक फंक्शन में न्यूट्रिशन से रिलेटेड। बात समझ में आई होगी, बात समझ में आई होगी। तो ये हमारे बीच था किंगडम प्रोटिस्टा। ओके बच्चों, मिलते हैं फिर अगली class में। पढ़ो तो एक दीवाने की तरह, क्योंकि तुम्हें दुनिया का सबसे बेहतरीन डॉक्टर बनना है। मिलते हैं आज शाम चार बजे। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जल्दी से ज्वाइन करो और खूब सारे क्वेश्चंस प्रैक्टिस करते हैं हम लोग, और इसको जितना शेयर कर सकते हो अपने फ्रेंड्स में करो। मिलते हैं शाम चार बजे।